मान हानी को अपराद क्यों बनाए रखना चाहता है लौ कमिशन क्या इससे सरकार को हो रहा है फायदा इस सवाल बड़ा बना हुआ है इसी का जवाब ढूंडने की आज हम लोग कौसिस करते हैं अगर हम लोग लौ कमिशन के बारे में बात करें तो इसकी स्थापना 1834 में हुई थी यह जरूर आप लोग याद रखेगा मैं बिधी आयोग की बात करा हूँ तो साल 2017 कानून मंतराले ने लोग कमिशन को एक लेटर लिखते हुए जबाब मागा था कि मान हानी को क्रेमीनल लोग में क्यों रखना चाहिए मंतराले का कहना था कि मान हानी की हमारे देश में काफी आलोचना की जाती है इतना ही नहीं कुछ लोगों का मानना है कि इससे मौलिक अधिकारों पर भी परभाव पढ़ रहा है मानहानी कहने का मतलग होता है आपने सुना भी होगा कि किसी ने मानहानी का मुकदमा दायर किया हुआ है आपकी द्वारा कुछ बोला जाता है आपकी द्वारा कुछ लिखा जाता है कोई चित्र बनाया जाता है उससे अगर किसी की छवी को नुकसान होता है तो बो मानहानी का मुकदमा दायर कर सकता है। यही कारण है कि कानून मंतराले ने बिधी आयो की को जिम्मेदारी दी थी। कि उए मानहानी के सभी पहलू पर गौर करते हुए बताए कि इसी क्रिमीनल लौ से हटाया जाना चहिए या नहीं। को उस समय पहले आपने देखा होगा राहुल गांधी की लोगसभा सदस्ता भी रद्धिकर दी गई थी मानहानी के मामले में है। और इस पत्र के साथ साल बाद विधी आयानी की लोग कमिसन ने इस पूरे मामले पर स्टेडी करते हुए इस की रिपोर्ट सम्मिट की है। और न्यायमूर्ती नीतूराज अवस्थी की नेतित में 26, कितना 22, 22.22, 22 लोग कमिसन ने अपनी रिपोर्ट 281 वी रिपोर्ट में अपरादिक मानहानी के कानून को नए भारती अपरादिक कानून में बनाए रखने की सिफारिस की है। और Law Commission ने अपनी सिफारिस में कहा कि अपरादिक मानहानी का मामला क्रिमिनल लों में बने रहना चाहिए, ताकि जूटे और फड़ी बैयान देने बालों के भीतर डर बना रहे हैं, क्या बना रहे हैं, डर बना रहे हैं, या आप देखें मानहानी दो सब्दों से मिलकर बना है मान, सम्मान और हानी सम्मान का नुकसान है, यह है कानून लगबग हर देश में चलता है, मानहानी के बना सब्दों से ही नहीं, बलिकि कार्टून के जरी या इसारों में भी हो सकती है, कोई बैक्ती या संस्था, किसी पिसिद बैक्ती या संस्था के बारे में कुछ गलत य जो सच नहीं है तब अपवाहें पहलाने बाले के खिलाब मानहानी का मामला दर्ज किया जा सकता है अगर सच है तो कोई बात नहीं है मौलिक अधिकारों पर प्रभाव पढ़ने को लेकर लोग कमीशन का तरक तो बिदी आयव ने इसी रिपोर्ट में मानहानी का मौलिक अधिकारों पर प्रभाव पढ़ने को लेकर कहा कि भारत के लोगों को जो बिचार और अभीविक्ति का अधिकार मिला है वह समीधान के तह पूरी है कि लोगों की गरिमा और पितिष्ठा को बचाय रखने के लिए मानहनी को अपराद की सेडी में रखा जाए ताकि कोई ब्यक्ति किसी और की पितिष्ठा का हनन ना कर सके और जो हमें मौलीक अधिकार में ले हुए ना इसमें साप साप कहा गया है कि अगर आप देख तब आपकी आजादी पर रोप लग जाएगी आपको संगठन बनाने की सुतंता है अच्छा संगठन बनाईए अब आप देखिए देश की एकता खंडता को नुकसान पहुंचाने बाला कोई संगठन बनाने लग जाओगे तो पिति बंद लग जाएगा और ये आप लोग मानहानी एक कानूनी पिकरिया है जो किसी भी बैक्ती के संबान को जानबूच कर गलत एरादों से खराब करने के खिलाब बनाये गया है अंगरी जी भासा में से डीप मेसन कहते हैं और मानहानी को आईपीसी की धारा 499 में परिसे भासित किया गया है धारा 499 के रुसार पितिष्ठा पर लांचल लगानी की कौसिस करता है तो ऐसे में मानहानी माना जाएगा आईपीसी की धारा इसी धारा में मिट बैक्ती की मानहानी का भी जिक्र किया गया है और जिसके तहत किसी भी टिपडी या सब्दों के जरी है मिट बैक्ती की पितिष्ठा पर लांचल लगानी की causes की जाती है, तो मिट व्यक्ति के रूश्तियार उस पर मानहनी का मुकदमा चला सकते हैं। मानहनी के लिए दिया गया टिपिडी या बयान का आपति जनक होना बह wyst जरूरी है और वह बयान आपति जनक है या नही इसका फैसला करता हैं। करता है कोट करता है इन बातों को नहीं माना जाता है मानहानी तो अगर कोई व्यक्ति या संस्था दूसरे व्यक्ति के संस्थान पर ऐसी बात का लाक्षन लगाता है जो सही है तो ऐसे इस्तिती में उसे मानहानी नहीं माना जाएगा जब सच है तो सच है उसमें क्या मानहानी अगर किसी कोट में कोई कारवाही चल रही है तो उस मामले से जोड़े लोगों की बारे में रिपोर्ट किया जाना मानहानी नहीं माना जाएगा अपनी किसी भी रचना को पबलिक ओपिनियन के लिए रखना या फिर उस पर अपनी राये देना मानहानी नहीं माना जाएगा मानहानी मामले में कितने साल की सजा का प्रावधा ने तो IPC की धारा 500 की तहट कोई भी व्यक्ति मानहानी मामले में दोसी पाया जाता है तो उसे कम से कम दो साल की जेल या जुर्वाना या फिर दोनों की सजाव हो सकती है और इससे सरकार को क्या फायदा हो रहा है तो पत्ना यूनिविसिटी के प्रोफेसर अंकुस मिसरा इस सवाल पर जबाब देते हुए कहते हैं कि ये तो नहीं कहा जा सकता है कि मानाहनी को अपराद की सेड़ी में रखने से सरकार को फायदा हो रहा है लेकिन मानाहनी सब्द का इस्तिमाल जालतर राजनीती में ही सुनने को मिलता है आम तोर पर चुनाओ पिचार के दोरान एक नेता दूसर नेता के खिलाब कुछ ऐसे सब्द बोल जाते हैं और जिससे उन पर मानहनी का मामला दरच किया जाता है ऐसा ही एक मामला 2023 में राहुल गांदी के साथ हुआ था जब राहुल गांदी ने आप देखी मौदी सरने मामले में दोसी करार दिया गया था उस बक्त दिल्ली के सीएम अर्विन के जरीयवाल समयत कई बिपक्ची नेताओं ने आरोप जरूर लगाया था कि भाती जिंता पा काम सवाल पूछना है अब राहुल गांदी का मामले में दोसी करार दिये जान जाने को ऐसे भी देख सकते हैं कि देश में इसी साल लोगसवा चुनाओं होने बाले सभी पार्टिया अपने जी जान लगा कर सत्ता म्यानी की कौसिस कर नहीं है भारत जोड़ो यातरा के हलाकि बाद में सुप्रींग कोट ने राहुल गांदी की सजापर रोक लगा दी थी लेकिन अगर वह किसी भी तरह चुनाओं से दूर हो जाते तो इसका फायदा बेसक भारतिय जन्ता पार्टी को ही मिलता नई भारतिय नियाय सहिता में अपराद है मानहानी तो नई भारत में दोसी पाय जाने बाले सक्सशौल सोशल सर्विस करने जैसी सजा देने का भी पराथन है और इस से पहले दोसी को सिरफ जुर्माना ये जेल की सजा का पराथन था लेकिन अब इसमें सोशल सर्विस जैसी सजा भी जोड़ी गई है तो यही मान पा Erst